Chandrayaan 3 mission launch पर राखी सावंत का बड़ा बयान, सोशल मीडिया में वीडियो हुआ वायरल, फैंस ने किया ट्रोल, जाने क्या है पूरा मामला। ISRO यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने शुक्रवार को Chandrayaan 3 mission launch किया है, जिसके बाद सभी ने खुशी जाहिर की। इसी बीच सेलिब्रिटी राखी सावंत कुछ ज्यादा ही भावुक हो गई और उन्होंने इस उपलब्धि को अपनी वजह से होना बता दिया, जिसके बाद उनका वीडियो सोशल मीडिया में खूब वायरल हो रहा है। हेलो दोस्तों, मानवी की नई सोच नई पहल में आपका स्वागत है। हम आपको इस पूरे मामले से विस्तार से अवगत करवाएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा अनुरोध है, हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर सपोर्ट जरूर करें। दरअसल ISRO ने दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर Chandrayaan 3 mission launch किया। आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा के Satish Dhawan Space Centre से L V M three M four rocket के जरिए Chandrayaan को स्पेस में भेजा गया। वहीं 16 मिनट बाद ये पृथ्वी की कक्षा में अच्छे से पहुंच गया है। ISRO चीफ एस सोमनाथ ने कहा कि अगर सब प्लान के हिसाब से हुआ तो 23 अगस्त को शाम पांच बजकर सैंतालीस मिनट पर यह चांद पर उतरेगा। अब ISRO की इस उपलब्धि पर राखी सावंत ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। बॉलीवुड की ड्रामा क्वीन राखी सावंत अपने अनोखे अंदाज और अटपटे बयानों को लेकर अक्सर सुर्खियों में रहती है। ऐसा कोई मुद्दा नहीं होगा जिसमें राखी ने अपनी राय न दी हो। राखी लगभग हर मुद्दे पर अपनी राय पेश करती हैं। वहीं उनके अटपटे बयानों की वजह से भी सोशल मीडिया में भी छाई रहती हैं, जिन्हें सुनकर लोग हंसते भी हैं और कई बार उन्हें इन्हीं बयानों को लेकर ट्रोल भी करते हैं। लेकिन इसके बाद भी राखी अपने फैंस का मनोरंजन करने से कभी पीछे नहीं हटती। यही कारण है जो उनकी फैन फॉलोइंग भी अच्छी खासी है। बता दें कि शुक्रवार दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर ISRO ने Chandrayaan 3 mission launch किया। ISRO के इस सक्सेसफुल लॉन्चिंग mission पर सभी भारतीय गौरव महसूस कर रहे हैं। वहीं इस पर ड्रामा क्वीन राखी सावंत की भी प्रतिक्रिया सामने आई है। हाल ही में राखी ने पेपराजी को दिए इंटरव्यू में Chandrayaan 3 mission को लेकर कहा कि मैं पूरे देश को बधाई देती हूं। राखी ने सिर्फ बधाई ही नहीं दी, बल्कि ISRO की इस उपलब्धि को खुद का क्रेडिट भी बताया, जिसके बाद वहां मौजूद लोग भी ठहाके लगाते नजर आए। हर कोई हंसता रहा, कोई अपनी हंसी को रोक ही नहीं पा रहा था। राखी सावंत का यही वीडियो इंटरनेट पर अभी खूब तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में राखी सावंत व्हाइट कलर की साड़ी पहने नजर आ रही हैं और इसी के साथ उन्होंने व्हाइट ज्वेलरी और चूड़ियां भी पहनी हुई हैं। वीडियो में राखी सावंत कह रही है कि चांद की चांदगी आई है, देश की आमदनी आई है, मुबारक हो सबको, Chandrayaan 3 launch हो चुका है, वो भी केवल मेरी वजह से। मैंने आज से व्हाइट पहनना, इसलिए Chandrayaan भी लॉन्च हो गया। यही नहीं, जब Chandrayaan Launch हुआ तो नीचे से कैसे उसमें फायर हुआ था ये भी राखी ने बताया। ये वीडियो अब सोशल मीडिया में खूब वायरल हो रहा है। राखी सावंत के इस वीडियो के सामने आने के बाद लोग सोशल मीडिया पर एक्ट्रेस को जमकर ट्रोल कर रहे हैं। राखी सावंत के इस वीडियो पर लोग जमकर रिएक्ट कर रहे हैं और अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। इस दौरान एक यूजर ने लिखा, इसको भी Chandrayaan पर बिठाकर लॉन्च कर देना था। एक ने लिखा, राखी का तो दूर दूर तक इससे कोई नाता ही नहीं, फिर भी कैसे तारीफें झोंक रही हैं।
एक यूजर ने तो बहुत ही मजेदार कमेंट किया जिससे लोगों की हंसी रुक ही नहीं पाई। यूजर ने लिखा, ISRO से मेरी रिक्वेस्ट है, आप जब फिर से Chandrayaan फोर बनाएंगे राखी जी को उसके आगे बांधकर भेज देना, उधर ही वो अपने मनपसंद लड़के से शादी कर लेंगी, क्योंकि यहाँ पर कोई भी अच्छा नहीं है। बता दें कि ये कोई पहली बार नहीं है जब राखी अपने बयानों से ट्रोल हो रही हो। राखी सावंत का हाल ही में एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल हुआ था, जिसमें उन्होंने बताया कि उन्होंने सलमान खान की शादी के लिए मन्नत मांगी है। फिल्मों से लेकर टीवी इंडस्ट्री में एंटरटेनमेंट का डोज देने वाली राखी सावंत आए दिन अपने अंदाज से सुर्खियों में बनी रहती है। राखी सावंत की वीडियो सोशल मीडिया पर आए दिन वायरल होते रहते हैं। राखी सावंत का एक वीडियो चर्चा का विषय बना हुआ है। दरअसल राखी सावंत हाल ही में एयरपोर्ट पर नंगे पैर नजर आई और जब उनसे सवाल किया गया तो वो नंगे पैर क्यों चल रही हैं, इस पर राखी सावंत ने बड़ा ही दिलचस्प जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि इसमें सलमान खान के लिए मन्नत मांग रही हूं और इसलिए मैं नंगे पैर हूं। सेलिब्रिटी फोटोग्राफर वायरल भयानी अपने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से इस वीडियो को शेयर किया। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि राखी सावंत एयरपोर्ट पर नजर आ रही है और उन्होंने चप्पल नहीं पहनी हुई है। इसके अलावा उनके सिर को ब्लेजर से ढका हुआ है। इस पर पेपराजी राखी सावंत से सवाल करते हैं कि उन्होंने चप्पल क्यों नहीं पहनी है। इस पर वो कहती है, मेरी मन्नत है, मैं श्रीलंका दुबई से बिना चप्पल के आई हूँ ताकि सलमान खान की शादी हो जाए, मैं तब तक चप्पल नहीं पहनूंगी। इसके बाद राखी सावंत कार में बैठकर कहती हैं, अरे देखो मेरे पैर छिल गए हैं, सलमान खान शादी करो, बच्चे दो, हमारे देश को बच्चे दो, मैं आपके लिए नंगे पैर आई हूँ श्रीलंका से, दुबई से। राखी सावंत के वीडियो में कई लोगों ने रिएक्ट किया है। इस पर लोग कमेंट करके राखी सावंत को जमकर ट्रोल कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा है, एक नंबर की नौटंकी। एक यूजर ने लिखा है, इन्हें बिग बॉस में जाना चाहिए, इसलिए ये ड्रामा हो रहा है। एक यूजर ने लिखा है, इनका पागलपन चलता रहता है। एक यूजर ने लिखा है, सलमान खान की मूवी में आने के लिए ये सब हो रहा है। आपकी राखी सावंत के इस बयान पर क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर करें।